हल्की हल्की सी ठंड पड़ रही हो और ठंड की शुरुआत हो तो किसको खाना पसंद नहीं है? तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसी ही लाजवाब रेसिपी। अगर मैं कहूँ कि आप एक कप आटे से बाजार जैसा कुछ स्पेशल बना सकते हैं जो मन को तो भाएगा ही, आपके स्वाद को बढ़ा देगा। Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए सिर्फ पाँच काजू से बहुत ही टेस्टी और महँगी मिठाई की रेसिपी लेकर आए हैं जो बहुत ही आसानी से और कम समय में बनकर तैयार हो जाती है। बहुत ही स्मूथ, बहुत ही क्रीमी और बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होती है। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बनी हुई है। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर लेना है एक मिक्सी का जार और यहाँ पर हमने ली है एक कप शक्कर यानी कि चीनी, और इसमें हम डाल देंगे दो हरी इलायची। अगर आपके पास कोई और एसेंस हो वो भी आप डाल सकते हैं। यहाँ पर हमने लिए हैं पाँच काजू। इससे जो है ना फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, बिल्कुल काजू की बर्फ़ी लगती है। तो इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है और ये फाइन पाउडर बनकर तैयार हो गया है। इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम उसी मिक्सी के जार में यहाँ पर मैंने एक कप कोकोनट पाउडर लिया है यानी कि नारियल का बुरादा, और इसको भी हम ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इसको भी ग्राइंड कर लिया है और इसको भी हम उसी बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे जिसमें हमने शक्कर डाली थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका बहुत फाइन पाउडर बनकर तैयार हुआ है नारियल के बुरादे का। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप मिल्क पाउडर। हमें यहाँ पर तीनों चीज़ें एक एक कप लेनी है। इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हमने एक कप शक्कर, एक कप कोकोनट पाउडर और एक कप मिल्क पाउडर लिया है। यहाँ पर हमें तीनों चीज़ों को बराबर रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें दूध डाल देंगे। दूध आपको ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। यहाँ पर मैंने चार चम्मच डाला है क्योंकि मॉइस्चराइजर छोड़ता है तो हमें थोड़ा थोड़ा दूध कर कर यूज़ करना है। यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दूध डालने के बाद हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे हमने इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालकर मिक्स किया है ना, ये बिल्कुल मावे के जैसा दिख रहा है। बाजार में मावा या खोया मिलता है ना, ये बिल्कुल वैसा ही दिख रहा है। इसको ज़्यादा हैवी हाथों से नहीं मिलाना है, हल्के हल्के हाथों से मिलाना है। अगर ये आपके हाथों में चिपक रहा है तो आप यहाँ पर एक चम्मच देसी घी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह हमारा डो बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। हम इसकी थोड़ा थोड़ा फार्म में लेकर इसकी मिठाई बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर आप जो शेप देना चाहें वो शेप दे सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसको ऐसा शेप दिया है रोल बनाकर। ये देखिए हम इसको इसी तरह से दूसरे रोल बनाकर आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए हमने इस तरह से इसका शेप बनाकर तैयार किया है। हमने इसको रोल फार्म में बनाकर तैयार किया है और इसी तरह से हम सारे रोल बनाकर तैयार कर लेंगे और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। यहाँ पर हमने सारे रोल बनाकर तैयार कर लिए हैं। यहाँ पर हमारे सारे मावा रोल बनकर तैयार हो गए हैं। तो इसके ऊपर अब हम चांदी का वरक लगा देंगे। इससे है ना ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे रोल बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। इसको हम आधे घंटे के लिए पंखे की हवा के नीचे छोड़ देंगे।
और इसी तरह से आप यहाँ पर एक लंबा रोल भी बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो बचा हुआ था ना मावा, उसका एक लंबा रोल बना लिया है। इसको भी हम कट कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा फार्म में अच्छा बना हुआ है। आप चाहें जो भी शेप दे सकते हैं, पेड़े का दे सकते हैं, जो चाहें आप दे सकते हैं। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार हुए हैं। आई होप आपको ये मिठाई बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। बहुत ही कम सामान से और बहुत ही कम टाइम में ये बनकर तैयार होती है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करना तो बनता है ना, तो इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो लीजिए, बहुत ही स्मूथ, बहुत ही क्रीमी और बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर तैयार है। और जो आप बाज़ार की महंगी मिठाई खाते हैं ना, उससे ही कम नहीं लगती। एक बार बनाकर तो देखिए, आपको सच में बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। यहाँ पर हमने एक रेसिपी बनाकर तैयार कर ली है, तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी दूसरी रेसिपी की तरफ। तो चलिए आज हम आपके लिए मज़ेदार और नए तरीके की आटे की रेसिपी लेकर आए हैं। तो चलिए इसको बनाना अब हम शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन चौथाई कप गेहूँ का आटा लिया है। ये वही आटा है जिसे हम नॉर्मली घर में रोटियाँ बनाते हैं। यहाँ पर हम ले लेंगे एक चौथाई कप सूजी, यानी कि रवा लिया है। अगर आपके पास बारीक सूजी नहीं है तो आप नॉर्मली सूजी को मिक्सी में ग्राइंड करके इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर मैंने एक चौथाई चम्मच सौंफ का पाउडर लिया है। सौंफ को मिक्सी में ग्राइंड करके मैंने इसका पाउडर बना लिया है। और फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर लिया है। मैंने तीन चौथाई कप आटा और एक चौथाई कप सूजी यानी कि रवा लिया है। दोनों को मिलाकर मैंने यहाँ पर एक कप लिया है। आप चाहो तो बिना सूजी के भी बना सकते हैं। अब हमने पाउडर को अच्छे तरह से मिक्स कर लिया है। इसके लिए हमने एक गिलास में दूध लिया है। ये कच्चा दूध नहीं है। इस रेसिपी के लिए हमने बाउल मिल्क यानी कि हल्का गुनगुना दूध लेना है। ये इतना गर्म होना चाहिए जो हमारी उंगली है ना, दूध का जो टेम्परेचर है उसे सह सके। देखिए मैंने यहाँ पर एक कप का मेजरमेंट लिया है और दूध को मैं इसमें डाल देती हूँ। एक कप के हिसाब से अभी इसमें दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। एकदम इसे पूरा नहीं डालेंगे, पूरा इसमें डाल देंगे तो ये बेकार हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपने एक साथ डाल दिया ना तो इसमें लम्स बन जाएंगे और इसे मिलाना मुश्किल हो जाएगा। तो आप इसको थोड़ा थोड़ा कर कर डालिए और इस तरह से मिलाते जाइए। अब हम क्या करेंगे ना, इसमें थोड़ा सा टेस्ट लाने के लिए ना हम इसमें थोड़ी सी दूध की मलाई ऐड करेंगे। जो दूध के ऊपर मलाई जम जाती है ना, बस वही मलाई हमें लेनी है। लगभग दो छोटे चम्मच के करीब हमने इसमें मलाई डाली है। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप यहाँ पर मावा या फिर अमूल की फ्रेश क्रीम ले सकते हैं। अब हम बैटर को ना पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। पंद्रह मिनट हमारे यहाँ पर हो चुके हैं। तो देखिए घोल हमारा बहुत अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। अब हम क्या करेंगे ना, इसमें थोड़ा सा दूध और इस्तेमाल करेंगे। थोड़ा सा दूध हम यहाँ पर डाल लेते हैं। ये देखिए हम यहाँ पर थोड़ा सा दूध डाल लेंगे ताकि हमारा जो घोल है वो बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए और स्मूथ सा घोल बनकर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए मलाई इसमें अच्छे से घुल गई है और मिक्स हो गई है। बैटर एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। चाशनी तैयार करने के लिए हमने गैस पर एक पैन रख लिया है और यहाँ पर हमने एक कप पानी डाला है और यहाँ पर हमने एक कप चीनी डाली है। दोनों मेजरमेंट के हिसाब से एक कप चीनी और एक कप पानी है। इसको हम अच्छे तरीके से पका लेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है और इसको हमें चीनी को घुल जाने तक पकाना है जब तक हमारी चाशनी चिपचिपी ना हो जाए।
इसको इतना ही पकाएंगे जब तक हमारी चीनी डिज़ोल्व ना हो जाए। हमें एक या दो तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, हमें बस इतनी चाशनी बनानी है कि अच्छी तरीके से चीनी हमारी घुल जाए। और अब हम इसमें फ्लेवर के लिए डाल देंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। अगर आपके पास है तो आप डालें, ये ऑप्शनल है, वरना इसकी कोई बात नहीं। यहाँ पर हमारी चाशनी बनकर तैयार हो चुकी है, बिल्कुल परफेक्ट चाशनी बनी है। यहाँ पर हमने गैस पर एक कढ़ाई रख ली है और इसमें हमने देसी घी डाल दिया है। घी हमारा यहाँ पर परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर देखते हैं जो हमने मिक्सचर लिया था उसका हम घोल डालकर यहाँ पर देखते हैं कि हमारा मालपुआ परफेक्ट बनता है या नहीं। ये देखिए हमारा मालपुआ बिल्कुल परफेक्ट बना है। इसका मतलब हमारे मिक्सचर की कंसिस्टेंसी बहुत ही अच्छी बनी है। आप देख सकते हैं मालपुआ बिल्कुल टूटा नहीं है और ये अपनी तरफ से एक शेप ले रहा है। अब हम इसको पलट लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से ब्राउन हो चुका है। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम और मालपुए बना लेते हैं। अब हम यहाँ पर मालपुए के बैटर को एक एक करके इसी तरह से डाल लेते हैं। ये देखिए हमारा मालपुए का जो बैटर है ना वो बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बना है, आप देख सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो रहे हैं और ये तैर कर ऊपर आ जाते हैं और अपना शेप अपने आप ही ले लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मालपुए हमारे बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनकर तैयार हो रहे हैं। इसी तरह से हम और मालपुए तैयार कर लेते हैं अपने। यहाँ पर हम और मालपुए का बैटर धीरे धीरे करके डालेंगे। ये देखिए कितना अच्छा इनका शेप आ रहा है। मालपुए का जो बैटर है ना वो अपने आप ही शेप ले रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे मालपुए का बिल्कुल अच्छे से तैयार हो रहा है। आप देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छे से हमारे मालपुए बनकर तैयार हो रहे हैं। ये देखिए हमारे मालपुए बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इनको चाशनी में डाल लेते हैं। यहाँ पर हमने मालपुए की जो चाशनी बनाई थी ना वो हम इसमें डाल लेंगे। ये देखिए हमने मालपुए को चाशनी में डुबोना है दो मिनट तक। इसी तरह से मालपुओं को हम चाशनी में डालकर तैयार कर लेते हैं। गरम-गरम मालपुए हमने चाशनी में डाले हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं। आप इनको बिल्कुल ही ईजिली बना सकते हैं घर में। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे कितने ढेर सारे मालपुए बने हैं, वो भी सिर्फ एक कप आटे से, और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बने हैं। आप यकीन नहीं मानेंगे कि आपने गेहूं के आटे से बनाए हैं, वो भी बिना मैदा के। मैं आपको इसको ईज़िली बता रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा ईज़िली बनते हैं। देखिए कितना सॉफ्ट और जूसी बना है। सच बोलिए देखते ही मुंह में पानी आ गया ना। तो लीजिए बहुत ही स्मूथ, बहुत ही क्रीमी और बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर तैयार है। और जो आप बाज़ार की महंगी मिठाई खाते हैं ना उससे ये कम नहीं लगती। एक बार बनाकर तो देखिए आपको सच में बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और वैसे भी रक्षाबंधन का त्यौहार है तो ये मिठाई बनाना तो बनता है। लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी, खाने में भी बहुत अच्छी लगती है क्योंकि इलायची का जो फ्रेश फ्लेवर है ना इस मिठाई में बहुत ही अच्छा आता है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिए और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। अब मैं आपको इसका एक पीस तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बनी है और क्रीमी है, लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी। तो ये मिठाई बनाना तो बनता है। कोई यकीन नहीं मानेगा कि आपने इसको बिना गैस जलाए सिर्फ पाँच काजू से बहुत ही टेस्टी और महंगी मिठाई की रेसिपी बनाई है, जो बहुत ही आसानी से और कम समय में बन जाती है। पता ही नहीं चलता है हमने इसमें नारियल डाला है या फिर कोई दूसरी चीज़। बिल्कुल मावे जैसी क्रीमी और सॉफ्ट और टेस्टी लगती है, जो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और बहुत ही ज़्यादा क्रीमी बनकर तैयार होती है। ये देखिए हमारी मिठाई बनकर बिल्कुल तैयार है, बहुत ज़्यादा क्रीमी बनकर तैयार हुई है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप हमारी रेसिपी को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई यूनिक रेसिपी के साथ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी नहीं लगती है तो आप हमारी वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।